निवश्कार दोस्तों विंद भारत में आप सभी का स्वागत है मैं आपके साथ साक्षी गुपता आईए बढ़ते हैं खबरों की और भारत में कई ऐसे पेड़ पौधे पाए जाते हैं जिन में औशधिय गुनों का भंडार होता है इन चीजों का इस्तिमाल सदियों से कई तरह की बीमारियों के उपचार के लिए किया जा रहा है ऐसा ही अरजुन का पेड़ है जिसकी छाल को हाट के लिए वर्दान माना जाता है शोध कर्ताओं का मानना है कि अरजुन की छाल में संभावित कार्डियो प्रोटेक्टिव एजेंट होते हैं हालांकि यह एक आयुरवेदिक उपचार है जिसका उल्लेक चरक संहिता, सुशृत संहिता और अस्टांध हरिद्यम सहित कई प्राचीन भारतिय और शधिय ग्रंथों में किया गया है माना जाता है कि सदियों पहले अरजुन की छाल के पाउडर का इस्तिमाल हार्ट बिजीज के इलाज के रूप में किया गया था आज आपको बताएंगे कि मेडिकल रिसर्च में अरजुन की छाल के कौन से फाइदे सामने आये हैं National Center for Biotechnology Information NCBI की रिपोर्ट के अनुसार अरजुन के पेड को वैग्यानिक भाशा में टर्मिनलिया अरजुन, टर्मिनेलिया अरजुना कहा जाता है आमतोर पर इसे अरजुन के नाम से जाना जाता है इस पेड की छाल के काढ़े का उपयोग भारतिय उपमहादवीप में सदियों से सीने में दर्ध, हाई बलड प्रेशर, कंजिस्टिव हार्ट फेलियर और डिसलिपिडेमिया के लिए किया जा रहा है कई मौडर्न रिसर्च में यह पता चला है कि अरजुन की छाल में एंटी इसकेमिक, एंटीकसिडेंट, हाई पोलिपिडेमिक और एंटी थेरोजेनिक गुन पाए जाते हैं इसकी छाल का काढ़ा बना कर पीने से बड़े फाइदे मिल सकते हैं शोध करताओं की माने तो अरजुन की छाल में ट्राइटर पेनोइड्स, सिटोस्टेरॉल, फ्लेवोनोइड्स और ग्लाइकोसाइड्स जैसे असरदार फाइटो कॉंस्टिट्यूएंट्स होते हैं इसमें पाए जाने वाले ट्राइटर पेनोइड्स और फ्लेवोनोइड्स को हार्ट हेल्थ के लिए बहतर माना जाता है अरजुन की छाल को दवा के तौर पर इस्तिमाल करने से इसकेमिक कार्डियो मायो पैथी पर सकारात्मक असर हो सकता है इस छाल को एंजाइना पेक्टोरिस, हाई बलड प्रेशर और डिसलिपिडेमिया में काफी उप्योगी पाया गया है खास बात यह है कि अभी तक अरजुन थेरेपी से कोई गंभीर दुषप्रभाव सामने नहीं आया है इस बारे में ज्यादा रिसर्च की जरूरत है जानकारों की माने तो अरजुन की छाल को फ्रेक्चर, अलसर, लिूकोरिया, डाइबिटीज, एनीमिया, कार्डियो पैथी और सिरोसिस में उप्योगी माना जाता है तमिल नाडू के कांची पुरम जिले के पारमपरिक चिकित सक छाल के पाउडर को पानी में उबालते हैं और इसे सुंगने से सिर्दर्थ ठीक होता है और दान्तों के कीडे मर जाते हैं केरल की मालाबार जनजाती द्वारा ताजी पत्तियों के रस का उप्योग कांचे दर्थ के इलाज के लिए और छाल के पाउडर का उप्योग हरिदय रोगों के इलाज के लिए किया जाता है ओडिशा के सुंदरगड जिले में रहने वाले आदिवासी यूरिन में बलड की समस्या से निजात पाने के लिए इस छाल का उप्योग करें